महाराष्ट के मुख्य मंत्री उद्धव ठाकरे ने लोगडॉन पर फैसला लेने के लिए दो दिन की मोहलत ली है मोहलत लेने से पहले जिस अंदाज में सीम साहब ने अपनी मजबूरियां गिनाई उसे देखते हुए नहीं लगता महाराष्ट करोना के मामले में फिलहाल मजबूत स्थिती में है सीम साहब ने जिस अंदाज में कहा की इलाज करने वाले डॉक्टर और नर्स कहां से लाओगे जिस रफ्तार से करोना बढ़ रहा है मेडिकल संसादन 15 दिन में ही ध्वस्त हो जाएंगे बेड्स कम पढ़ने शुरू हो चुके हैं राजी की उपराजधानी राजी की उपराजधानी से सबसे पहले बेड़ और खून की कमे की शिकायते आने शुरू हो चुकी है अब अगला नंबर राजधानी यानि मुंबई का तैम आना जा रहा है चिंता इसलिए भी बढ़ जाती है कोरोना के मामले में महाराष्ट देश में लगाता नंबर वन पर बना हुआ है हाला कि कोरोना वैक्सिन के मामले में भी महाराष्ट राष्ट में अवल नंबर पर है इसके बावजूद कोरोना के मामले में दुनिया के दोसों से जादा देशों में मात देने वाला महाराश्ट पर सक्त फैस्दा लेने की जरूरत है लोकडाउन पर सरकार में ही मतभेद है कॉंग्रेस और NCP के कई नेता सारवजनी तोर पर लोकडाउन का विरोध कर चुके हैं जिसमें भाई जक्ता प्रफुल पटेल संजे निरुपं जैसे नेता शामिल है विपक्षी पार्टियां भाचपा MNS भी लोकडाउन का विरोध कर रही है MNS ने तो यहां तक कह दिया है सरकार अपने नाकामियाबिया चुपाने के लिए नाइट करफी और लोकडाउन का सहारा ले रही है निउजडेस मैट्रो मुंबे